तो दोस्तों नमस्ते and welcome back to Playmaker. Kings Cup बहुत ही बेहतरीन कप है टू टेस्ट your metal. हमने लेबनान के साथ में, कुवैत के साथ में तो मैचेस खेल लिए, they are decent Gulf teams, but Kings Cup में we will have a big test. Seriously अगर आप देखोगे the teams like Iraq, Thailand and again Lebanon, we are going to play them in a hostile environment. Hostile environment मतलब इंडिया से दूर, होम से अवे हम लोग ये मैचेस खेलने वाले हैं। तो हमने होम पे भाई बहुत क्लीन शीट्स रख लिए हैं, बहुत सारे मैचेस हमने जीत लिया है, तीन टूर्नामेंट भी जीते हैं। तो भाई अभी होम पे तो हमारा रिकॉर्ड बढ़िया बन चुका है। Now we have to test our self away, क्योंकि ये जो मैचेस होंगे इसके आगे पूरे मैचेस अवे होने वाले हैं। आप kings cup की बात कर लो, मर्डेका की बात कर लो, वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स की बात कर लो, एशियन गेम्स की बात करो, एशियन अंडर 23 के क्वालिफायर्स के बारे में बात करो, सब होम से बाहर होंगे, मतलब अवे में हो ये मैचेस होंगे। तो यहाँ पे अगर बात करें kings cup की, तो इंडिया kings cup में तीसरी बार यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहा है, तीसरी बार kings cup का हिस्सा बन रहा है। फर्स्ट टाइम 1977 में हम इनका हिस्सा थे, उसके बाद 2019 में भी हमने खेला, अभी फिर से 2023 का एडिशन में भी हम हिस्सा हैं। जिसे मैंने बताया यहाँ पे हमारे सामने इराक है जो कि एक सेवेंटियथ रैंक टीम है, और उसके बाद पॉट वन में ये टीम आती है। उसके बाद में हमारे सामने लेबनान है, लेबनान और हम तो भाई जीवन साथी हो गए यहाँ पे। और उसके बाद में हम लोग थाईलैंड के साथ में भी खेलेंगे। कोई मैच इसमें इजी नहीं होगा, जैसे मैंने बताया, क्योंकि हम लोग अवे पे खेल रहे हैं, सब मैच टफ होने वाले हैं इंडिया के लिए। अब आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इराक टीम के बारे में। आगे हम लोग बनाएंगे video on Thailand also. Iraq जो है बहुत ही अटैकिंग टीम है, वो फाइव फोर वन का फॉर्मेशन खेलती है, ट्रांजिशन में फोर थ्री थ्री भी होती है, और जब प्रैग्मेटिक बनना है उनको फोर फोर टू भी हो जाती है। यहाँ पे बहुत ही अटैकिंग टीम है, पासिंग एक्यूरेसी उनकी बहुत बढ़िया है। If you look at the passing lines भी उनके बहुत बढ़िया है, और they have got a few prominent players जो कि बाहर के लीग्स में भी खेलते हैं, बहुत बढ़िया प्लेयर्स हैं। If you compare them and जो पिछले मैचेस उन्होंने खेले हैं भाई, बहुत ही बढ़िया मैचेस खेले हैं। एंड अगर प्रोमिनेंट प्लेयर्स के बारे में पहले बताऊं मैं मैचेस से पहले, तो यहाँ पे they have got Saad Natiq has a defender, बहुत ही बढ़िया डिफेंडर है उनके, जो कि खेलते हैं अबा, एक सऊदी अरेबिया का क्लब है यहाँ पे। और they have got मर्चास डॉस्की जो कि एक स्लोवाको क्लब में खेलते हैं, स्लोवाकिया से वो आते हैं, स्लोवाकिया में खेलते हैं। और एक बंदा है भाई जिसका नाम है अलई गसाइम, जो कि गोतेबोर्ग, जो कि एक स्वीडन की लीग की टीम है, वहां पे खेलते हैं। फ्रांस पुत्रोस है जो कि थाईलैंड लीग में खेलते हैं, टॉप लीग में खेलते हैं, पोर्ट एफसी उसका नाम है। और एलन मोहिद्दीन है जो कि एक डुअल नेशनल है, जहां पे वो उत्स्टेन की टीम को खेलते हैं, जो कि एक स्वीडिश लीग की टीम है यहाँ पे, ठीक है। And we have got the likes of Amir Al Amiri जो कि फिर से स्वीडिश लीग में खेलते हैं। We have got the likes of Coin Kevin Yakob जो में खेलते हैं, नॉर्वेजियन लीग में खेलते हैं। We have got the likes of Osama Rashid जो कि विजेला क्लब के लिए खेलते हैं, पोर्चुगीज का विजेला क्लब है, बहुत बढ़िया क्लब है, वहाँ पे खेलते हैं। और आंद्रे असलाती जो कि ये सीरियस क्लब में खेलते हैं, जहाँ पे फिर से स्वीडन। तो यहाँ पे भाई स्वीडन से बहुत प्लेयर्स हैं क्योंकि वहाँ पे उनको डुअल नेशनलिटी मिलती है, तो वो स्वीडन से बहुत सारे प्लेयर्स को यहाँ पे साइन अप कर लिए हैं। And they have got a good, जैसे मैंने बताया यहाँ पे अटैकिंग टीम। ऑल्सो उनके जो मैनेजर हैं बहुत ही बढ़िया मैनेजर हैं and he has done lot of great work with this current national team, जिसका नाम है जीसस कैसस, बहुत ही बढ़िया मैनेजर है। और ये जो इराक टीम है वो वेस्ट एशियन फुटबॉल फेडरेशन के रीजन से आती है। आप सबको पता है भाई वेस्ट एशियन फुटबॉल फेडरेशन भाई कितने टफ टीम्स पालता है वहां पे, सीरियसली। और अगर आप इराक के मैचेस देखो, प्रीवियस मैचेस देखो भाई, यहाँ पे ये टूर्नामेंट आने से पहले प्रीवियस मैचेस देखो तो वो सऊदी अरेबिया को हराए हैं, टू जीरो सऊदी अरेबिया को हराए हैं इन अरेबियन गल्फ कप। उसके बाद में उन्होंने यमन को पाँच जीरो से मात दी है। उसके बाद उन्होंने कतर को दो एक से हराया है एंड उसके बाद ओमान को थ्री टू से हराया, ठीक है, एक्स्ट्रा टाइम में हराया, बट ओमान को थ्री टू से उन्होंने हराया। तो यहाँ पे भाई पूरे वर्ल्ड कप प्लेइंग टीम्स को हराया उन्होंने। यहाँ पे सऊदी अरेबिया ने वर्ल्ड कप खेला, कतर ने भी वर्ल्ड कप खेला था, इन दोनों को उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से मात दी है। सऊदी अरेबिया के साथ में भाई क्लीन शीट भी रखी है, तो it's not going to be an easy walk through for India भाई, बहुत ज़्यादा टफ होगा। जैसे मैंने बताया सेवेंटियथ रैंक टीम है, तो we have to look for that also कि भाई सेवेंटियथ रैंक टीम है। ऊपर से लेटेस्ट एक दो फ्रेंडलीज भी खेले उन्होंने फीफा विंडो में, जहां पे रशिया से उनको दो जीरो की मात मिली और कोलंबिया से वन जीरो की मात मिली, but still the passing accuracy was averagely eighty percent. तो भाई देखो एवरेज जो है ये दोनों मैच में भी पासिंग एक्यूरेसी इराक की एटी परसेंट रही है। तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि कितनी दिग्गज टीम है, कितनी डेंजरस टीम है, ठीक है। एंड उसके बाद में ये इंडिया के साथ में सीधा अभी मतलब इनके कोई फ्रेंडलीज नहीं है, सीधा ये आई थिंक सो इंडिया के साथ में ही खेलेगी, क्योंकि वहां पे Thailand will look out for a easier draw. तो यहाँ पे India versus Iraq first match हो सकता है kings cup का, जो कि खेला जाएगा भाई हो सकता है सेवेंथ सितंबर को। श्योरली भाई ये मैच बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होगा, बट या एक बात मैं बता दूं, यहाँ पे हमारी जो बेंच स्ट्रेंथ होगी, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स जो हैं वो वापस आएंगे, जैसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ब्रेंडन फर्नांडिस वापस आएंगे, शिवशक्ति आएंगे, ज़रूर शिवशक्ति को लिया जाएगा टीम में, क्योंकि हमारे पास एक स्ट्राइकर नहीं है। और मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे सना सिंह को भी ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ डिफेंडर की कमी पड़ रही है बार बार, and Mehtab is not the same defender we were expected him to be. तो यहाँ पे हो सकता है मेहताब को भी इंक्लूड किया जाए, बट I am hoping कि सना को भी लिया जाए, क्योंकि Sana is a good ball playing defender. और ये जो झिंगन एंड अनवर की जोड़ी बन चुकी है भाई, ये जोड़ी ही आगे जाएगी, ये जोड़ी ही मेन रहेगी till the A F C Asian Cup. But backup भी चाहिए, बढ़िया बैकअप चाहिए, तो जरूर वहां पे सना को ले जा सकते हैं हम लोग। और आरबी पे एक एडिशन हो सकता है, Roshan team you know Roshan team join कर सकते हैं यहाँ पे जरूर भाई, बहुत ही बढ़िया होगा, क्योंकि बेंच स्ट्रेंथ जो है हमको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जब हम लोग एक बड़े टीम्स के साथ में खेल रहे हैं, बड़े टीम के साथ में टक्कर ले रहे हैं। स्पेशली अवे खेल रहे हैं तो भाई यहाँ पे बेंच स्ट्रेंथ होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हमने देखा भाई साफ में और इंटरकॉन्टिनेंटल में हमको थोड़ा सा दिक्कत हुई बेंच स्ट्रेंथ को लेके, क्योंकि वही प्लेयर्स को यूज कर रहे थे but they were not able to perform in the way जो फर्स्ट टीम, जो फर्स्ट ग्यारह परफॉर्म कर रहे थे। तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया Kings Cup will be the right stage to see आपकी बेंच स्ट्रेंथ कितनी अच्छी है और अवे पे आपका सीरियसली कितना अच्छा परफॉर्मेंस हो सकता है। तो गाइज ऐसे और एनालिसिस के वीडियोस आएंगे दूसरे टीम्स के, जैसे थाईलैंड हो गया, फिर आगे लेबनान का और एक वीडियो मैं बनाऊंगा क्योंकि बहुत सारी न्यूज़ निकल के आ रही है। थाईलैंड एंड लेबनान जो है और भी प्लेयर्स को यहाँ पे ऐड कर सकता है स्क्वाड में, नए प्लेयर्स को ला सकता है जो प्लेयर्स हमने अभी तक नहीं देखे, नए प्लेयर्स का भी एडिशन हो सकता है। तो ज़रूर मुझे सपोर्ट करना और मुझे सब्सक्राइब करना मत भूलना मेरे चैनल को। ऐसे indian football पे मैं बहुत सारे वीडियोस बनाते रहता हूँ। Also you can check out my other videos जहाँ पे मैंने वर्ल्ड कप के फॉर्मेट पे बनाया है, एशिया कप के फॉर्मेट पे बनाया है, और भी बहुत सारे न्यूज़ का मैंने अपडेट दिया है। You can check out the live streams also, जहाँ पे हम लोग every day ten thirty P M Indian standard time पे you know discuss करते हैं रिगार्डिंग indian football एंड भाई नॉर्मल जो चीज़ indian football में हो रही है regarding the state affairs and और भी जो चीज़ें होती है, ठीक है। तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे और Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो, दोनों की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। आप Discord भी चेक कर सकते हो जहां पे हम लोग latest indian football news पे डिस्कशन करते हैं, बातें करते हैं उसके ऊपर। तो यहाँ पे आप वहां पे भी जाके चेक कर सकते हो and you can be the part of the bigger discussion. And also you can check out the YouTube membership, जहां पे आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, Perks मिलेंगे, उसकी भी लिंक आपको मिल जाएगी नीचे, या फिर वहां पे एक ज्वाइन का टैब है, वहां पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल नेक्स्ट टाइम, जय हिंद और जय Bharat। Thank you for watching.